हेलो स्टूडेंट, 22 फरवरी को हिंदी का पेपर है, 95 नंबर लेके आना है। तो ये देखो आता है खंड काव्य 5 नंबर करने में, आपके एग्जाम में आता है, यहाँ पर 5 नंबर का आता है, मेवाड़ मुकुट आ गया, अग्र पूजा आ गया, या फिर जय सुभाष है, कोई सा भी आगे जो आपके स्टेट में चलता है वो आपके करना होगा। आपको करना किस तरीके से कॉपी में, ये मेन तरीका होता है। अगर तुमने गलती कर दी तो पूरा 3 में से नंबर कट जाएंगे। 10th में आता है 3 नंबर का और 12th में आता है पूरा 5 नंबर का। यहाँ पर शब्द सीमा दिया हुआ 5 नंबर का, ठीक। खंड काव्य ये मुक्ति या कोई सा भी आगे आप बना के लिख सकते हो। किस तरीके से लिखना आपकी कॉपी में, ये मेन तरीका होता है जिससे आपके 95% आ सके। मैं यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर jyoti jawahar समझा रहा हूँ। आपके एग्जाम में कोई सा भी आ जाए, मुक्ति या मुक्ति दूत कुछ भी आ जाए, सब आपको फॉर्मेट जो तरीका होता है लिखने का वो तो बिल्कुल एकदम करेक्ट होना चाहिए। जैसे एग्जामिनर पढ़ के पूरे पूरे 3 नंबर दे दे, 10th class में हो तो यहाँ पर देखो jyoti jawahar जो 10th class में आता है, यहाँ पर पूरे आपको 3 नंबर मिलने वाले, एक नंबर भी नहीं कटने वाला है। और एग्जामिनर आपको नंबर बढ़ा के दे देगा और कॉपी देखकर खुश हो जाएगा, पूरे आपको 70 में 70 नंबर मिल सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि ये आपके तो भाई हो सकता है आपके बोर्ड में ना आता हो, आपके स्टेट में ना आता हो, पर ये जो jyoti jawahar समझा रहा हूँ ना, ये इतना इंपॉर्टेंट है कि आपको कोई सा भी स्टेट में चलता हो, कुछ भी चलता हो, सभी इस तरीके देखकर बना के लिख सकते हो। और किस तरीके लिखना ये देख लो, यहाँ पर खंड काव्य डालना है, जो प्रश्न तो संख्या जो लिखा वो डालना है, 3 2 भी हो जो भी हो, ठीक है ना। और यहाँ पे खंड काव्य लिखना, jyoti jawahar लिखना, जो आपके स्टेट में चलता हो या फिर जय सुभाष चलता हो, कोई सा भी लिखता हो तो यहाँ ऊपर लिखना है यहाँ पर। और यहाँ पर लिखना है तुम नाटक का चरित्र चित्रण। एक आता है देखो उद्देश्य आता है, एक होता है चरित्र चित्रण। देखो उद्देश्य करने में थोड़ा दिक्कत होती है बच्चों को, और चरित्र चित्रण लिख रहे हो तो सही बच्चे चरित्र चित्रण लिखने में गलती कर देते हैं। वो करते क्या है, पूरा एक पेज में लिख देते हैं सीधा सीधा, ठीक, हेडिंग में हेडिंग नहीं करते हैं। यहाँ पर देखो हेडिंग में हेडिंग करना है, नायक का चरित्र चित्र बता रहा हूँ किस तरीके करना है ये भी देख लो। यहाँ पर देखो क्या लिखा है, श्री देवी प्रसाद शुक्ल राही द्वारा रचित jyoti jawahar नामक खंड काव्य के नायक पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं, ठीक है ना। इसके लेखक कौन है, श्री देवी प्रसाद जी हैं। और नायक जो है जिसका चरित्र चित्रण किया जा रहा है वो नायक कौन है, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी हैं, ठीक है। कवि ने उन्हें संगम का राजा कहा है। प्रस्तुत खंड काव्य में कवि ने नायक के व्यक्तित्व को भारत की सांस्कृतिक, नैतिक, आर्थिक, धार्मिक और ऐतिहासिक विशेषताओं से समाहित करके नायक जवाहर के निम्नलिखित विशेषताओं को देखा है, मतलब विशिष्टताओं को देखा है। तुम्हें इस तरीके से लिखना है, ज़्यादा बना कर नहीं लिखना है, सिर्फ मेन चीज़ लिखना है, जो जो मेन चीज़ है। देखो 3 नंबर का है, कम से कम आपको 2 पेज में लिखना हो, किस तरीके लिखना है ये भी देख लो आगे। पहले स्टार्टिंग में चरित्र लिखोगे, फिर इसके हेडिंग में हेडिंग लिखोगे, ठीक है ना। जो नायक है उसके बारे में अलौकिक पुरुष नाम का एक डालोगे हेडिंग। यहाँ पर लिखोगे कवि ने जवाहरलाल नेहरू के व्यक्तित्व में अलौकिकता का समावेश किया है, एक ये लाइन ये कर दिया। फिर लिखोगे वह दिव्य तत्वों से निर्मित अलौकिक पुरुष है, ठीक है ना। तुम इनके बारे में बना के भी लिख सकते हो। देखो कि अलौकिक पुरुष क्या होता है, उनके बारे में खूब बड़ाई करनी है, जिसने मतलब जो ये देवी प्रसाद जी ने मतलब उनके बारे में क्या क्या गुण बताया था, ये आपको गुण बता देना है यहाँ पर। क्या दिव्य निर्मित अलौकिक पुरुष है, वह सूर्य से तेज, सागर से गंभीरता, वायु से गति और धरती से धैर्य लेकर उनके व्यक्तित्व का निर्माण किया है। किसने किया है, ये देवी प्रसाद ने इनका निर्माण किया है। बस उनकी बस सच्चाई, मतलब ईमानदारी और सब चीज़ से बताना है, उनके व्यक्तित्व का निर्माण किया है।
उनको युगातार का गुण प्रदान किया है। बस एक पेज यहाँ पर ये हो गया, एक पेज और लिख दो, पूरे यहाँ से तीन नंबर कंप्लीट हो गए। कोई सा भी लिख रहे हो तो आपका लिखने का तरीका बिल्कुल ऐसे सेम होना चाहिए, ठीक है ना। पूरे पूरे यहाँ पंचानवे नंबर लेके आने वाले हो, सेवेंटी नंबर लेके आने वाले हो टेंथ में हो तो। और देखो इसके बाद क्या लिखना है एक पेज में, इसके बाद अगले पेज में आपको ये लिखना है, ठीक है ना। यहाँ से ये हेडिंग डालनी है गांधी जी से प्रभावित। जो गांधी जी से प्रभावित हुए थे कौन, जवाहरलाल नेहरू प्रभावित हुए थे। यहाँ पे लिखोगे जवाहरलाल नेहरू महात्मा गांधी के सच्चे शिष्य थे। क्या थे, सच्चे शिष्य थे, मतलब उनके चेले थे इसलिए शिष्य थे, स्टूडेंट थे। उन्होंने गांधी जी से सत्य, अहिंसा, मानव प्रेम आदि का आशीर्वाद प्राप्त हुआ। किससे प्राप्त हुआ था, गांधी जी से प्राप्त हुआ था। सच्चे, अहिंसा, मानव प्रेम आदि का आशीर्वाद प्राप्त हुआ था। गांधी जी के कर्म सिद्धांत से प्रेरणा पाकर अपने जीवन को सफल बनाया। बस आपको छोटी छोटी हेडिंग लिखनी है दो पेज में, जिससे आ सके, ज़्यादा बना के लंबा नहीं लिखना, और काले और नीले पेन का दोनों यूज़ करके लिखना, जिससे लिखने में राइटिंग बहुत तगड़ी बने। अगर राइटिंग तुम्हारा बढ़िया बन गया तो एग्जाम में देख के खुश, पूरे नंबर मिल गए। अगर अंदर तुम कुछ भी बना के लिखो, गलती की हो तो नंबर उसमें एग्जाम पर आपको एग्जाम आपको इसको स्किप करके आगे पूरा नंबर दे देगा और कुछ भी आपको गलती नहीं काटेगा, एक नंबर भी नहीं काटेगा। और देखो लोकनायक, ठीक है ना। अब इसके बाद डालो हेडिंग लोकनायक। jyoti jawahar काव्य में उनके व्यक्तित्व में संपूर्ण धर्मों, संस्कृत दर्शन, कला आदि सभी रूपों का अपूर्ण संगम मिलता है। ये सब अपूर्ण संगम मिलता है लोकनायक के रूप में, ये लिख देना। फिर इसके बाद लिखना है द्रोण पुरुष। देखो एक मेन तरीका होता है ना, तुम कोई सा भी खंड काव्य कर रहे हो, बीच में एक श्लोक जरूर डाल देना। अगर तुमने श्लोक डाल दिया तो समझ जाओ खंड काव्य में एक जान मिल जाती है पूरा नंबर मिलने को। कुछ भी गलती कर लो, अगर तुमने श्लोक डाल दिया ना पूरा नंबर यहाँ से मिल जाएंगे। देखो क्या लिखा हुआ है, द्रोण पुरुष डाल दिया, ठीक है। यहाँ लिखोगे नायक जवाहरलाल नेहरू में कठिनाइयों में धैर्य धारण करने की अभूतपूर्व क्षमता होती है, क्षमता है, अभूतपूर्व, अभूतपूर्व होता है यहाँ पर, अभूतपूर्व क्षमता है, अभूतपूर्व क्षमता है। और इसके बाद देखो क्या लिखोगे, एक श्लोक लिखोगे। आपके स्टेट में जो चलता है उसमें एक श्लोक जरूर होगा। आप क्वेश्चन बैंक से याद करें उसमें देखना श्लोक जरूर लिखा होगा। वहाँ पर ये देखना, यहाँ पे काले पेन से डालोगे, ठीक है, श्लोक ये, कांटों की नोकों पर लिखना मेरे जीवन की शैली है, मेरी दिनचर्या पर्वत से लेकर जंगल तक फैली है। यहाँ पर ये दो लाइन का श्लोक लिखना। अगर तुमने ये श्लोक लिख दिया, मतलब लाइन लिख दिया यहाँ पर, तो एग्जाम में पढ़ के पूरे एकदम नंबर दे देगा, खुश हो जाएगा आपकी बोर्ड एकदम कॉपी देखकर, ठीक। और यहाँ पे एक बाद में ये देख देना, संक्षेप में कहा जा सकता है कि जवाहरलाल नेहरू लोकनायक एवं युगावतार में है, जिसमें सत्य, अहिंसा, मानव प्रेम, करुणा आदि सभी गुण विद्यमान है, वे भारत की आत्मा है। लास्ट में तुम ये कहते हैं ना, भारत की आत्मा है, भारत, लास्ट में तुम यही संक्षेप इस तरीके दे सकते हो। और यहाँ से पूरे नंबर मिल जाएंगे। एग्जामर आपको यहाँ से रेड पेन चेक करेगा, ऐसे ऐसे चेक करेगा, ठीक है ना। और आपको यहाँ से पूरे के पूरे पाँच या नंबर, तीन नंबर जितने भी हो वो पूरे नंबर दे देगा, एक नंबर भी नहीं काटेगा। बस ये चीज़ ध्यान रखना, यहाँ श्लोक जरूर लिखना है। कोई से भी खंड काव्य ऐसे ही लिखना है आपको, हेडिंग में हेड लिख, लिखना है, ज़्यादा इसमें रटने की जरूरत नहीं पड़ती है। बस आपको एक दो बार हेडिंग पढ़ लो और बीच में कुछ भी बना के चले आपके नंबर यहाँ से पूरा मिलने वाले हैं। और जो भी डाउट हो कमेंट में जरूर बताना, और जो जो दिक्कत हो जरूर बताना। बाईस तारीख एग्जाम देने वाले तो बेस्ट ऑफ लक, नाइन्टी परसेंट लेके आने वाले हो बिल्कुल। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।